Hi guys, welcome back to my channel video tester. तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने फेयर एंड लवली क्रीम तो अपने फेस पर कई बार लगाया है, बट आज मैं इसको ट्राई करने वाली हूँ एज अ फेस पैक की तरह। तो आज जो है वो मैं फेयर एंड लवली को थोड़े से पानी के साथ में मिक्स करके और उसको अपने फेस पे लगाऊंगी और 15 मिनट तक इसको रहने दूंगी। और आज हम देखेंगे कि फेयर एंड लवली जो है अगर आप 15 मिनट तक फेस पैक की तरह इसको लगा कर रखते हैं तो ये क्या इफ़ेक्ट डालता है आपके चेहरे पे, क्या-क्या चीज़ें जो है वो आपके फेस पे करता है, क्या ये उतना ही रिज़ल्ट देता है जितना नॉर्मल क्रीम की तरह आप लगाते हैं तब देता है। तो आ, हमने कई बार जो है वो फेयर एंड लवली क्रीम लगाया हुआ है अपने बचपन के दिनों में। तो जब आप फेयर एंड लवली क्रीम लगाते हो ना, उसके अंदर थोड़ा सा पानी को मिक्स करके लगाते हो तो वो जो वाइट स्कार्स होते हैं ना, वो जो है वो फेयर एंड लवली क्रीम नहीं छोड़ता है। तो मैंने भी कई बार जो है ना उसको थोड़े से पानी के साथ में मिक्स करके लगाया है। तो आज हम इसी तरीके से जो है अपने घर पे फेस पैक बनाने वाले हैं फेयर एंड लवली क्रीम का, और उसको अपने पूरे फेस पे लगाने वाले हैं। और इसको जो है वो मैं 20 मिनट तक के लिए रहने दूंगी। यहाँ पर मैं सिर्फ और सिर्फ हाफ फेस के ऊपर लगा रही हूँ ताकि मैं आपको इसका ऑनेस्ट रिजल्ट शेयर कर पाऊँ। इसको मैं बहुत ही थिक लेयर के साथ में लगा रही हूँ और इसको जो है वो आप 20 से 25 मिनट तक अभी रहने दीजिएगा, बिकॉज़ अभी ठंडी का टाइम है तो इतनी जल्दी से जो है ना ये ड्राई नहीं होता है। और जितनी जल्दी जितनी देर ये आपके स्किन में रहेगा तो स्किन इसको अब्जॉर्ब करेगी और बहुत ही अच्छा रहेगा।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने इस एप्लीकेशन को जो है वो अपने फेस पे अप्लाई कर लिया है। मैंने काफ़ी थिक जो है यहाँ पे लगाया हुआ है और इसको हम 20 मिनट के लिए रहने देंगे और 20 मिनट के बाद इसको मसाज करते हुए हमें निकाल देना है। और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी डिफरेंस इस स्किन में और इस स्किन में, तो आप खुद देख लीजिएगा कि रिज़ल्ट इसका क्या आता है। तो फ्रेंड्स 20 मिनट्स अब हो चुके हैं, तो चलिए फटाफट से इसको मसाज करके जो है वो निकाल लेते हैं। आपको जस्ट स्किन में ना हल्का हल्का मसाज करके जो है इसको रब करते हुए निकालना है और इसके बाद जो है आप नॉर्मल ठंडे पानी से अपना फेस वॉश कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, मैं इस चैनल पे आप लोगों के साथ में बिल्कुल ऑनेस्ट रिव्यू और ऑनेस्ट ऑनेस्ट हैक ही शेयर करना चाहती हूँ, इसलिए मैंने जो है इस हैक को ट्राई किया है। जस्ट आपको इसको इस तरीके से मसाज करना है और 20 मिनट बाद जो है इसको किसी भी आ, कपड़े से आप पोंछ सकते हैं, वाइप से, टिश्यू से पोंछ लीजिए और नॉर्मल पानी से जो है आप अपने फेस को वॉश कर सकते हैं। तो मैं इसका फाइनल रिज़ल्ट भी आप लोगों के साथ में जो है वो शेयर करूँगी, ऑनेस्ट रिज़ल्ट शेयर करूँगी कि एक्चुअली में इस फेस पैक ने मेरे स्किन पे कुछ काम किया है कि नहीं किया। तो आप लोग भी जान पाओगे कि अगर आप फेस पैक, अगर आप फेयर एंड लवली को फेस पैक की तरह यूज़ करते हो तो वो आपकी स्किन पे क्या काम करती है और कितना इफ़ेक्ट डालती है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से जो है मैंने यहाँ पर इस इस फेस पैक को जो है वो क्लीन कर लिया है और रिज़ल्ट आप खुद मेरे स्किन पर देख सकते हो।
एक साइड की स्किन काफ़ी क्लियर है, बिल्कुल भी ऑयल नहीं है स्किन के ऊपर, कोई भी ओपन पोर्स नहीं दिख रहे हैं, बिल्कुल मेरी स्किन टाइट है, एकदम से ब्राइट हो चुकी है।
ये क्या करता है फेस में आपकी पोर्स खत्म करता है। देखो देखो पोर्स
तो मैं ऐसा नहीं कहती हूँ कि ये जो ब्राइटनेस है वो परमानेंट रहेगा, बट हाँ टेम्परेरी बेस पे आप इसे यूज़ कर सकते हो।
इसमें सबसे बड़ा पोर्स को ख़त्म करने करती है ना।
लाइक अगर आप किसी शादी पार्टी में जा रहे हो, आप मेकअप वगैरह नहीं करना चाहते हो तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। अगर आप नो मेकअप मेकअप लुक करना चाहते हो तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। अगर आपको बहुत ज़्यादा ऑयल आने की प्रॉब्लम है स्किन पे, आपका मेकअप जल्दी से निकल जाता है ऑयल की वजह से, तो फिर मेकअप करने से पहले जो है वो आप इस फेस पैक को ट्राई कर सकते हो। तो बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही अच्छे रिजल्ट जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे।
टिप्स को यूज़ कर सकते हो, लेकिन ये डेली के लिए बिल्कुल भी नहीं है। फेयर एंड लवली में जो है ना वो फेयर एंड लवली आप नॉर्मली भी लगाते हैं तो आपकी स्किन थोड़ी सी ब्राइट हो जाती है, बट अगर आप इस तरीके से फेस पैक करके और इसे 15-20 मिनट के लिए अपने स्किन के अंदर अब्जॉर्ब होने देते हैं तो एक बहुत ही अच्छा ग्लो, एक स्किन टाइट हो जाती है, पोर्स जो है वो क्लोज हो जाते हैं। आपकी स्किन पे अगर बहुत ज़्यादा ऑयल आने की प्रॉब्लम है और आप मेकअप करते हो और आपकी स्किन बहुत जल्दी ऑयली हो जाती है तो आप मेकअप से पहले जो है ये वाला ट्रिक यूज़ कर सकते हो। और बहुत ही माइल्ड, बहुत ही मिनिमम सा मेकअप करिए स्किन पे, आपकी स्किन बहुत ही अच्छी लगेगी और बहुत ही ज़्यादा जो है वो ग्लोइंग, टाइट और बहुत ही खूबसूरत स्किन लगेगी। और जो लोग भी थोड़े एजेड है ना, जिनके स्किन पे रिंकल्स आ गए हैं, तो वो लोग भी इस ट्रिक को फॉलो कर सकते हैं, तो उनकी स्किन जो है ना वो थोड़ी टाइट हो जाएगी। मेरी स्किन अभी बहुत टाइट और बहुत ही ज़्यादा जो है ना वो पोर्स ब्लॉक लग रहे हैं, स्किन टाइट लग रही है, एकदम ऑयल जो है मेरे स्किन से कंट्रोल हो चुका है, बिल्कुल भी ऑयली स्किन नहीं लग रही है। वहीं पे अगर ये वाली स्किन है ना तो मेरी ऑयली लग रही है, एकदम थोड़ी सी डल लग रही है, थोड़ा सा लूज़ लग रही है। तो आप जो चाहो, अगर आप चाहो तो इस फेस पैक को ज़रूर घर पे ट्राई कर सकते हो। ये फेस पैक जो है अगर टीनेजर चाहें वो भी यूज़ कर सकते हैं, बिकॉज इसके अंदर आपको कुछ भी नींबू, इनो, हनी कुछ भी एक्स्ट्रा मिलाने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट फेयर एंड लवली लीजिए, थोड़ा सा पानी मिलाकर इसको अपने फेस पे लगा लीजिए, 15 से 20 मिनट तक रहने दीजिए और नॉर्मल ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए। अगर आप चाहें तो इस फेस पैक को जो है वो रोज़ वाटर के साथ में भी बना सकते हैं। अगर रोज़ वाटर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, नॉर्मल पानी के साथ में बनाकर अप्लाई कर लीजिए। इसे टीनेजर यूज़ कर सकते हैं, ऑयली स्किन वाले यूज़ कर सकते हैं, जिन लोगों के फेस पे रिंकल्स की प्रॉब्लम है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो आज का वीडियो और आज का जो हैक है वो आपको कैसा लगा वो मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए वीडियो को, और अगर आप और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपके पास कुछ और ऐसे हैक्स हैं जो आप मेरे साथ में शेयर करना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट में लिख के भेजिएगा। मैं ज़रूर आप लोगों के लिए जो है और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाती रहूँ लाती रहूँगी। Thank you for watching video tester. Bye bye.